एक गरीब आदमी की, एक गरीब किसान होता है तो ये जो किसान होता है, इसने एक साहूकार से कर्जा लिया होता है। वो जो साहूकार होता है, वो बूढ़ा होता है, एज्ड पर्सन होता है, लगभग सत्तर पचहत्तर साल के करीब उसकी जो उम्र होती है साहूकार की। लेकिन वो जो साहूकार होता है, वो अंदर से पूरे तरीके से लालच से भरा हुआ होता है। कमीनेपन की जो हद होती है, वो उसको पार कर चुका होता है इतनी उम्र हो जाने के बाद भी। तो अब वो जो किसान है जिसने उस साहूकार से कर्जा लिया हुआ है, कर्जा जो है वो दिन ब दिन बढ़ता चला जा रहा था, क्योंकि ब्याज के ऊपर ब्याज जो था वो लगता चला जा रहा था। तो अब वो जो साहूकार होता है, तो वो एक दिन उसको अपने पास में बुलाता है, जो किसान होता है उसको अपने पास में बुलाता है। तो वो उस किसान को बोलता है कि देखो, मैं तुम्हारा कर्जा जो है वो माफ कर सकता हूं, अगर तुम अपनी बेटी की शादी मेरे से करवा दो। वो जो किसान होता है वो गुस्से से लाल पीला हो जाता है, वो कहता है कि ऐसा कभी भी नहीं हो सकता है, मैं तुम्हारा कर्जा दे रहा हूं, मैं उसको देता रहूंगा, चुकाता रहूंगा, मरते दम तक उसको चुकाता रहूंगा, लेकिन मैं अपनी बेटी की शादी कभी भी तुमसे नहीं करवाऊंगा। तो वो किसान कहता है कि, वो साहूकार कहता है कि देखो, ये कर्जा तो तुम्हारे से सारी जिंदगी उतरने वाला है नहीं, राइट? तो बेहतर है कि अगर तुम अपनी बेटी की शादी मेरे से करवा देते हो तो मैं तुम्हारा जो कर्जा है वो भी तुम्हारा माफ जो है वो कर सकता हूं। लेकिन किसान नहीं मानता है, वो साहूकार बार बार उसको बोलता है, धमकाता है, वो नहीं मानता है। तो साहूकार की जो बेटी होती है वो बेसिकली बहुत ही ज्यादा इंटेलिजेंट होती है, होशियार होती है, राइट? वो साहूकार की जो बातें होती हैं वो समझ जाती है कि ये किस तरीके से चालाकी से बात कर रहा है। तो वो अपने पिता किसान को बोलती है कि पिताजी, मेरे को एक बार साहूकार से बात करनी है। तो पिता पहले तो डरा हुआ होता है, लेकिन वो अपनी बेटी के बारे में जानता होता है। तो वो बोलता है कि तुम कोई बात नहीं, एक बार बात कर सकते हो। तो जब वो बेटी साहूकार के पास में जाती है, उसके पास में बात करती है, दोनों बाप बेटी जब जाते हैं तो वो साहूकार से बात करती है। तो वो कहती है कि वैसे तो देखो ये चीज बनती नहीं है कि तुम मेरे से शादी करो, राइट, लेकिन लेकिन ऐसा क्या हो सकता है कि अगर तुम मेरे पिता का अगर कर्ज जो है वो माफ कर दोगे, तो अगर तुम मेरे साथ शादी करना चाहते हो तो डेफिनेटली कि तुम्हें कुछ ऐसा करना पड़ेगा, तुम्हें मेरे पिता को मनाना पड़ेगा, मेरे पिता तो ऐसे मानने वाले हैं नहीं, तो तुम्हें कुछ ऐसा करना पड़ेगा कि जिससे मेरे जो पिता है वो यहाँ पर मान जाए। तो अब जो साहूकार होता है उसके मन में लालच क्या होता है कि मैं इसकी बेटी से शादी करना चाहता हूं, वो इस चीज के लालच के साथ में बैठा हुआ होता है। तो वो गांव के जो सरपंच वगैरह होते हैं या जो दूसरे जो बड़े लोग होते हैं तो वो उनके पास में जाता है तो वो एक ऑफ़र जो है वो सबको बताता है। वो कहता है कि देखो यहाँ पर दो चीज़ें हैं। पहली चीज़, मैं एक जो पोटली है, एक मैं पोटली लूँगा, उसमें मैं दो पत्थर डालूँगा, एक सफ़ेद और एक काला पत्थर। तो अगर ये किसान उस पोटली में से बिना देखे अगर वो सफ़ेद पत्थर उठा लेता है तो इस किसान का सारा कर्जा भी माफ़ कर दिया जाएगा और इसकी बेटी को भी मेरे साथ में शादी नहीं करनी पड़ेगी। दूसरी चीज़, अगर ये काला पत्थर जो उठा लेता है तो इसका कर्जा तो माफ़ हो जाएगा, लेकिन इसकी जो बेटी है उसको मेरे साथ में शादी जो है वो करनी पड़ेगी। तो वो जो बुज़ुर्ग जो सरपंच वगैरह होते हैं, जो बुज़ुर्ग लोग होते हैं, वो किसान को बताते हैं कि देखो ये जो ऑफ़र है वो साहूकार तुम्हारे लिए लेकर आया है। तो अब इस ऑफ़र में जो है वो तुम्हारी जो सभी दिक्कतें हैं वो भी दूर हो जाएँगी, लेकिन अगर कहीं पर आ भी जाता है तो कम से कम तुम्हारा जो कर्ज है वो तो उतर जाएगा। तो काफ़ी समझाते हैं वो लोग, किसान नहीं मानता है लेकिन उसकी जो बेटी है वो मान जाती है। वो कहती है कि ठीक है, हमें ये जो ऑफ़र है वो मंजूर है। किसान बेचारा रोता है, बहुत कुछ करता है, लेकिन वो कहता है कि पिताजी आप कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप मेरे ऊपर यकीन रखिएगा। तो जिस दिन वो समय आता है, सबके सामने पूरा जो गाँव है वहाँ पर इकट्ठा जो है वो हो जाता है। तो सबके सामने अब वो जो साहूकार है वो पोटली लेकर आता है, लेकिन वो जो लड़की होती है वो साहूकार को देख लेती है कि उसने पोटली में दोनों ही काले पत्थर डाले हैं। अब डेफिनेटली वो कोई भी पत्थर जो है अगर वो उठाएगी, राइट, तो वो कौन सा निकलेगा? वो काला पत्थर निकलेगा। यानी कि उसको, उसके बाप का कर्ज तो माफ़ हो जाएगा, लेकिन उसको अपने जो साहूकार है उसके साथ में शादी करनी पड़ेगी। लेकिन अगर वो सबको ये बता देती है कि इसमें दोनों काले पत्थर हैं, तो साहूकार कभी ना कभी तो उससे जो दुश्मनी है वो निकाल ही लेगा। हालाँकि इससे साहूकार की बेइज्जती तो जो है वो है हो जाएगी, लेकिन वो कभी ना कभी उससे जो दुश्मनी है वो निकाल ही लेगा। अब ऐसी सिचुएशन में क्या किया जाए? तो वो लड़की कहती है कि ठीक है, अपने पिताजी की जगह इससे जो काला, इससे इस पोटली में से जो पत्थर है वो मैं निकालूँगी। तो जब वो साहूकार वहाँ पर उस पोटली को लेकर बैठा हुआ होता है, तो वो जो लड़की एक ऐसी जगह चुनती है, वो एक स्पेशल जो जगह है वो चुनती है कि यहाँ पर ये जो है वो सारा किया जाएगा। वो कहती है ठीक है। तो जब वो लड़की उसमें से पत्थर निकालती है, पोटली में से पत्थर निकालती है, अब दोनों पत्थर काले होते हैं, वो लड़की जानती है, साहूकार जानता है, बाकी और कोई नहीं जानता है। तो वो क्या करती है कि लड़की वो इस तरीके से पत्थर निकालती है छुपाकर, और जब वो पत्थर बाहर निकालती है तो एकदम से जो पत्थर होता है वो नीचे गिर जाता है। तो वो लड़की बोलती है कि वो मेरे से बहुत बड़ी गलती होगी।
कि ये जो पत्थर है वो मेरे हाथ से छूट गया और जब पत्थर वहाँ पर नीचे गिरता है तो वहाँ पर नीचे बहुत सारे सफ़ेद और काले पत्थर जो है वो पड़े हुए होते हैं। अब उनमें से कौन सा पत्थर लड़की के हाथ में आया था ये कोई भी नहीं जानता है। तो लड़की बोलती है कि देखो मेरे से जो गलती है वो हो गई है, लेकिन कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आप देख लीजिए कि पोटली में अगर दूसरा पत्थर काला है तो यानी कि मेरे हाथ में सफ़ेद आया था, और अगर पोटली में सफ़ेद पत्थर है तो यानी कि मेरे हाथ में काला पत्थर आया था, और अगर काला अगर काला मेरे हाथ में आया था तो डेफिनेटली मेरे को साहूकार के साथ में शादी करनी पड़ेगी। लेकिन वो सभी जानते हैं कि दोनों पत्थर काले थे। तो जब वो पोटली में से निकाला जाता है तो दूसरा पत्थर जो है वो काला होता है, तो सभी ये समझते हैं कि इस लड़की के हाथ में सफ़ेद पत्थर आया था, और अगर सफ़ेद पत्थर आया था तो डेफिनेटली किसान का कर्जा भी माफ़ हो जाएगा और उस लड़की को उस साहूकार के साथ में शादी भी नहीं करनी पड़ेगी। राइट? तो my dear friend, moral of the story is, ज़िंदगी में बहुत बार ऐसी सिचुएशन आती है कि जब आदमी फंस जाता है हर जगह पर, लेकिन अगर हम पूरे तरीके से पूरे कंसंट्रेट होकर फोकस होकर अगर हम ऐसी सिचुएशन का सामना करें तो उसका जो सॉल्यूशन है वो निकल सकता है, उस चीज़ का जो सोल्यूशन है वो निकल सकता है। कई बार आप किसी ऐसे पर्सन से मिलते हैं कि जहाँ पर आपको कोई जो चॉइस है वो नहीं दिखाई देती है, तो अगर आप वहाँ पर पूरा फोकस होकर लगन के साथ में अगर आप उस आदमी के साथ में बात करेंगे तो my dear friend आपका जो सोल्यूशन है वो वहाँ पर निकल सकता है। राइट? तो दोस्तों आशा है कि जो कहानी है वो आपको पसंद आई होगी। डेफिनेटली हर एक कहानी से हर बार हमें कुछ ना कुछ सीखने के लिए ज़रूर मिलता है। राइट? तो चलिए दोस्तों अब समय आ चुका है हमारे आज के सेशन का और देखते हैं कि आज के सेशन से हमें क्या कुछ जो है वो सीखने के लिए मिलता है। लेकिन दोस्तों सेशन को शुरू करने से पहले एक बार जल्दी से चैट बॉक्स में बताएँगे, आर यू गाइस रेडी? तो दोस्तों क्या सभी तैयार हैं आज के सेशन को सुनने के लिए? Are you guys ready? Right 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 right. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं हमारा ये जो आज का सेशन है और देखते हैं कि आज के सेशन से हमें क्या कुछ जो है वो सीखने के लिए मिल सकता है। So welcome to Keva Kaipo Industries ladies and gentleman, और मैं धीरेन्द्र सिंह आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज का टॉपिक बहुत ही खास, Keva business plan. Keva business plan के साथ में बहुत सारी जो चीजें हैं वो जुड़ी हुई हैं जिन्हें कि हमें यहाँ पर समझने की जो है वो जरूरत है। Keva Business Plan से हम किस तरीके से अपनी टीम से क्या कुछ जो है वो करवा सकते हैं। Keva Business Plan से ज्वाइनिंग आ सकती है, Consumer बढ़ सकते हैं, आपका जो सेल है वो बढ़ सकता है, आपका बोनस बढ़ेगा। ये जो सभी चीजें हैं वो keva_kaipo_industries के बिजनेस प्लान के साथ में जुड़ी हुई हैं। और ये एक ऐसा बिजनेस प्लान है जिसका कोई भी मुकाबला इंडिया में अब नहीं है। इंडिया में इस लेवल का जो प्लान है वो किसी के भी पास नहीं है और हम सभी लोग लकी हैं कि हमारे पास में keva_kaipo_industries ने एक बेहतरीन जो शानदार प्लान है वो हमारे सामने यहाँ पर पेश किया है, राइट। तो Keva Business Plan में दोस्तों अब बहुत सारी जो चीजें हैं वो आती हैं, तो कैसे एक नया डिस्ट्रीब्यूटर प्लान के साथ में शुरू कर सकता है, एक न्यू डिस्ट्रीब्यूटर कैसे प्लान के साथ में शुरू कर सकता है, उसको कौन-कौन सी जो चीजें हैं वो यहाँ पर बतानी पड़ेंगी, राइट। तो दोस्तों यहाँ पर हम कुछ चीज के बारे में बात करेंगे कि जब भी प्लान को बताया जाता है तो शुरू में बहुत सारी जो प्रॉब्लम्स हैं वो हमें देखने के लिए मिलती हैं। प्रॉब्लम जैसे कि प्लान को बताने से पहले एक डर होता है, कुछ लोग शर्म महसूस करते हैं, हेजिटेट करते हैं, प्रेशर होता है और बहुत सारी ऐसी जो नेगेटिव चीजें हैं वो उनके मन के अंदर घूम रही होती है कि लोग हमसे सवाल पूछेंगे अगर हमें उसका जवाब ना आया, लोग ये पूछेंगे वो पूछेंगे। तो ये सभी चीजें क्या हैं कि अगर आपको सवाल का जवाब नहीं आया, अगर आप ऑब्जेक्शन हैंडल नहीं कर पा रहे हैं, यानी कि मन के अंदर एक डर पैदा हुआ है, एक शर्म महसूस कर रहे हैं, अगर मेरे को ना आया तो यार लोग क्या बोलेंगे मेरे बारे में, मेरे को तो बहुत शर्म महसूस होगी, हेजिटेट करेंगे, एक प्रेशर आ जाएगा। यानी कि सेशन शुरू होने से पहले जो प्रेशर महसूस करते हैं लोग, सबने किया है, मैंने भी किया है, सबने किया है। जब शुरुआत में, स्टार्टिंग में जब ये चीजों को हम लोग शुरुआत करते थे तो ज्यादातर ये जो चीजें हैं ये नए लोगों में देखने के लिए मिलती हैं कि नए लोग जो हैं वो इस चीज से गुजर रहे होते हैं, उनके अंदर एक डर होता है कि लोग क्या कहेंगे, अगर मैंने गलत कर दिया तो क्या होगा, अगर मैंने ये कर दिया तो क्या होगा। तो ऐसी जो चीजें हैं वो चल रही होती हैं basically. How we deal in this situation, हम इस सिचुएशन से किस तरीके से निपट सकते हैं, कैसे डील किया जा सकता है। तो दोस्तों सबसे पहले तो एक गहरी सांस लेनी है। अगर आपको लग रहा है कि आपके सामने बहुत सारे लोग बैठे हुए हैं और आपको डर महसूस हो रहा है, तो पहले तो एक लंबी सांस लीजिए। लंबी सांस लेने में कोई डर नहीं है। एक लंबी सांस लीजिए और लोगों के साथ में बेसिक टॉपिक के ऊपर बात करनी शुरू कीजिए। बेसिक टॉपिक, छोटे-छोटे टॉपिक के ऊपर बात करनी शुरू कीजिए। वहाँ पर अगर 5 लोग हैं, 10 लोग हैं, 20 लोग हैं, तो बेसिक इंट्रोडक्शन के साथ में शुरू कीजिए। मान लीजिए आपको अगर बोलना नहीं आ रहा है, आप, क्योंकि कई बार क्या होता है कि बिल्कुल जो वहाँ पर जो समय होता है वो बिल्कुल शून्य हो जाता है, समझ में नहीं आ रहा होता है कि हमें बोलना क्या है, बात कर, क्या करनी है। अरे भाई साहब वो लाइन ही याद नहीं आ रही होती है जो हमने बोलनी होती थी, राइट। तो वहाँ पर आप बेसिक इंट्रोडक्शन के साथ में शुरू कर सकते हैं। भाई साहब आपका नाम क्या है? सर आपका नाम क्या है? सर आपका नाम क्या है? सर आपका नाम क्या है? अब यहाँ पर क्या है? यहाँ पर एक फैमिलियर एटमॉस्फेयर जो है वो बन जाएगा। एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, जो जितने भी वहाँ पर लोग बैठे हुए ना, अगर आपको डर डर लग रहा है तो भाई साहब उनको भी डर लग रहा है वहाँ पर बैठे हुए, राइट? तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि वो लोग भी उतना ही डर रहे हैं जितना डर आपके मन के अंदर आपको लग रहा है, लेकिन एक्चुअली में ऐसा होता नहीं है, राइट? अच्छा सर आपका नाम क्या है? ओके सर मेरा नाम ये है। ओके सर आप कहाँ से आए हैं? सर मैं यहाँ से आया हूँ। ओके सर आप क्या काम करते हैं? मैं ये काम करता हूँ, राइट? तो एक बेसिक इंट्रोडक्शन पाँच दस लोगों के साथ में वहाँ पर हो जाता है। अब सभी को सभी के बारे में पता है, मतलब कि ऑलमोस्ट जो नाम वगैरह है, ये कहाँ से आए हैं, ये कहाँ से आए हैं। अब सभी को जो है मन वहाँ पर उस कमरे के अंदर जो एक डर का माहौल होता है वो धीरे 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 गायब हो जाता है। क्योंकि ये स्टार्टिंग के जो 10-15 मिनट आपने इंट्रोडक्शन में जो लिए हैं, अब ये क्या करेंगे, ये वहाँ पर एक ऐसा एटमॉस्फेयर पैदा कर देंगे कि अब आपको जो डर है वो नहीं लगेगा, क्योंकि भाई आप सभी को जानते हैं। देखिए जिसको आप जानते होते हैं उसके साथ में बात करने में आपको ज्यादा हिचकिचाहट महसूस नहीं होती है। अजनबियों के साथ में हिचकिचाहट जो है वो महसूस होती है। लेकिन अब सभी जानते हैं एक दूसरे को कि भाई आप कहाँ से आए हैं, कहाँ से आए हैं, क्योंकि ये 10 से 15 मिनट जब आप बात करते हैं आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो बिल्डअप होना शुरू हो जाता है, क्योंकि अब आपको बात करना आ चुका है। बात क्या की इंट्रोडक्शन, आप कहाँ से आए हैं, अब आप यहाँ पर कमांड दे रहे हैं, आप यहाँ पर कमांडिंग पोजीशन में हैं, आप लोगों से पूछ रहे हैं और लोग आपकी बात का जो जवाब है वो यहाँ से देना शुरू कर रहे हैं। यानी कि आप एक ऐसी सिचुएशन में आ सकते हैं, ये विन विन सिचुएशन रहती है यहाँ पर, यानी कि लोग आपकी जो बात है वो जवाब देंगे। ये एक्टिविटी वहाँ पर एक फ्रेंडली एटमॉस्फेयर जो है वो पैदा कर देती है। अब कोई अगर आपसे सवाल भी पूछेगा कि सर आप कहाँ से आए हैं, सर आप कैसे हैं, सर आप किस कंपनी के बारे में बताने वाले हैं, तो आपको वहाँ पर जवाब देने में आसानी होगी, क्योंकि उन लोगों ने आपकी बात का जवाब दिया है। अब आप उनकी बात का जवाब देने में सहज महसूस करेंगे, आपको ज्यादा कॉम्प्लिकेशंस नहीं आएँगी, क्योंकि एटमॉस्फेयर जो है वो जो भूत है उस कमरे में वो बाहर निकल चुका है, जो डर का माहौल है वो भाग चुका है। अब वहाँ पर एक अच्छा जो माहौल है वो बन चुका है। थोड़ी सी हँसी मजाक की बातें चल सकती हैं, थोड़ा सा कुछ चल सकता है, अपना एक्सपीरियंस शेयर कर सकते हैं, आप अपने बारे में शुरू कर सकते हैं कि भाई साहब देखिए मैं इस तरीके से था, मेरे को ये अपॉर्चुनिटी मिली, मैंने इसमें काम करना शुरू किया और अब मेरे को यहाँ पर काफी कंफर्टेबल जो है वो महसूस हो रहा है। तो आज हम इसी चीज के ऊपर जो है वो चर्चा करेंगे, राइट। अब जो माहौल है वो यहाँ पर बढ़िया बन चुका है, राइट। तो my dear friend, अगर वहाँ पर एक या दो लोग हैं तो आप उनको कीवा बिजनेस कैटलॉग से जो है वो प्लान दिखा सकते हैं। जो कीवा बिजनेस कैटलॉग है वहाँ पर बुक है, बुक के अंदर ही सब कुछ लिखा हुआ है, तो आपको देखकर ही पढ़ना है, उनको बताना है और वो लोग आसानी से उस चीज को समझ जाएँगे।
राइट अगर पाँच या पाँच से ज़्यादा लोग हैं तो आप बिज़नेस प्लान को प्रोजेक्टर के ऊपर, बोर्ड के ऊपर जो दिखा सकते हैं, लैपटॉप के ऊपर जो है वो दिखा सकते हैं, आपकी इच्छा है जिस भी तरीके से आप दिखाना चाहते हैं, लेकिन दिखाना बहुत ज़रूरी है, राइट। तो my dear friend, आज हम यहाँ पर बेसिक प्लान के बारे में बात करेंगे कि अगर आप किसी को प्लान दिखाते हैं तो आप किन किन चीजों के बारे में उनको बता सकते हैं। तो my dear friend, जैसे कि सबसे पहले अगर हम बात करें इनकम डिस्ट्रीब्यूशन, तो आप लोगों को बता सकते हैं कि जैसे कि जो keva_kaipo_industries है तो ये 105% डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है बीपी बिजनेस पॉइंट अपने जितने भी डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, राइट। एक बिजनेस पॉइंट लगभग एक रुपए पांच पैसे के बराबर होता है। बाकी डिपेंड करता है प्रोडक्ट टू प्रोडक्ट की किस प्रोडक्ट के बारे में हम बात कर रहे हैं। तो जैसे कि यहाँ पर रिटेल प्रॉफिट जो है वो बाय वन गेट वन रहता है, यानी कि 100% retail profit. My dear friend, simple सी चीज है कि keva_kaipo_industries एक ऐसी कंपनी है जिसके प्रोडक्ट के ऊपर आपको बाय वन गेट वन जो है वो फ्री मिलता है। इसके अलावा बहुत सारे बोनसेस हैं, जैसे कि टीम परफॉर्मेंस बोनस हो गया 30%, रॉयल्टी क्लब हो गया 12%, लीडरशिप क्लब हो गया 10%, लॉयल्टी क्लब 5%, स्टार क्लब 4%, फॉरेन टूर क्लब 2%, कार क्लब 2%, हाउस क्लब 2%, गोल्ड लीडरशिप क्लब 5%, डायरेक्टर क्लब 18%, प्रेसिडेंट क्लब 8%, चेयरमैन क्लब 7%। यानी कि टोटल में 105% का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो यहाँ पर किया जा रहा है, राइट। ये बिल्कुल सिंपल सी स्लाइड है। इसके बाद में आप उनको बता सकते हैं कि देखिए कंपनी में रैंक है, राइट। जैसे जैसे आप बिजनेस पॉइंट करते जाएँगे वैसे वैसे आपका जो रैंक है वो यहाँ पर बढ़ता चला जाएगा, राइट। और आप उस तरीके से जो स्लैब है उसमें आप आते चले जाएँगे। जैसे ही कोई पर्सन ज्वाइन करता है तो वो कौन से रैंक पर होता है? डिस्ट्रीब्यूटर पर। लेकिन पहला जो अचीवेबल रैंक होता है वो कौन सा होता है? एग्जीक्यूटिव। एग्जीक्यूटिव आप कब बनते हैं? जब आप राइट और लेफ्ट में दोनों साइड पर दो दो हजार जो बीपी है वो आप कर देते हैं, और यहाँ पर आपको पर्सनल परचेज का 9% जो है वो यहाँ पर आपको मिलना शुरू हो जाएगा। उसके बाद सीनियर एग्जीक्यूटिव दस हजार बीपी की मैचिंग पर, डिप्टी मैनेजर बीस हजार बीपी की मैचिंग पर, मैनेजर चालीस हजार बीपी की मैचिंग पर, सीनियर मैनेजर अस्सी हजार बीपी की मैचिंग पर, जनरल मैनेजर एक लाख साठ हजार बीपी की मैचिंग पर, डिप्टी डायरेक्टर तीन लाख बीस हजार बीपी की मैचिंग पर, डायरेक्टर छह लाख चालीस हजार बीपी की मैचिंग पर, राइट। यानी कि अगर मैं डायरेक्टर बनना चाहता हूँ तो मेरे को छह लाख चालीस हजार बीपी दोनों साइड पर करने पड़ेंगे, तो मैं यहाँ पर थर्टी परसेंट की स्लैब में आ जाऊँगा। पर्सनल जितना भी बीपी होगा उसका जो थर्टी परसेंट है वो यहाँ पर मेरे को मिलना शुरू हो जाएगा, राइट। तो ये सिंपल सी स्लाइड है यहाँ पर। इसके बाद जो क्लब इनकम, जो रॉयल्टी क्लब इनकम वगैरह जो आती हैं, अब यहाँ पर देखना है कि रॉयल्टी क्लब इनकम, यहाँ पर आप क्लब इनकम भी जो है वो यहाँ पर आप उठा सकते हैं।
तो जैसे ही कोई पर्सन, नया पर्सन आता है, यानी कि अगर वो 2500 2500 की बीपी की मैचिंग कर लेता है तो उसको 12 परसेंट का इनकम मिलता है, यानी कि जो रॉयल्टी क्लब इनकम है वो उसको मिलना शुरू हो जाता है। अब ये जो रॉयल्टी क्लब इनकम है ये 2500 बीपी से लेकर 10000 बीपी की मैचिंग तक जो है वो चलता है। हर 2500 2500 बीपी की मैचिंग पर आपको ये जो इनकम है वो मिलता चला जाएगा। जैसे जैसे पहले 2500 बीपी की मैचिंग पर मिला, फिर 5000 बीपी की मैचिंग पर मिला, फिर 7500 बीपी की मैचिंग पर मिला, फिर 10000 बीपी की मैचिंग पर मिला। तो 2500 से लेकर 10000 बीपी की मैचिंग तक आपको जो इनकम है वो यहाँ पर मिलती शुरू हो जाएगी। इसके बाद दोस्तों आता है leadership club income. Leadership club, अब 10000 के बाद में 2 लाख बीपी की मैचिंग तक आपको लीडरशिप क्लब इनकम मिलेगा हर 2500 2500 बीपी की मैचिंग पर। जैसे कि साढ़े बारह, दस हजार के बाद पहली जो 2500 इनकम आती है वो कहां पर आती है? साढ़े बारह हजार बीपी की मैचिंग पर, फिर पंद्रह हजार, फिर साढ़े सत्रह हजार, फिर बीस हजार, फिर साढ़े बाईस हजार, ऐसे करते करते दो लाख की बीपी की मैचिंग तक आपको जो लीडरशिप क्लब इनकम है वो आपको मिलेगा। और दोस्तों दो लाख के बाद, दो लाख बीपी की मैचिंग के बाद अनलिमिटेड मैचिंग तक आपको यहाँ पर गोल्ड लीडरशिप क्लब इनकम मिलेगा। यहाँ पर अब जो क्राइटेरिया है, जैसे पहले 2500 2500 के गैप पर मिल रहा था, अब यहाँ पर दस दस हजार बीपी के गैप पर आपको जो इनकम है वो मिलना शुरू हो जाएगा। जैसे सबसे पहले दो लाख दस हजार बीपी की मैचिंग पर, फिर दो लाख बीस हजार बीपी की मैचिंग पर, फिर दो लाख तीस हजार, दो लाख चालीस हजार, दो लाख पचास हजार, ऐसे करते करते अनलिमिटेड बीपी की मैचिंग तक आपको गोल्ड लीडरशिप क्लब इनकम जो है वो मिलेगा। पांच परसेंट ये जो इनकम है ये आपको मिलेगा यहाँ पर, राइट। इसके बाद दोस्तों लॉयल्टी क्लब इनकम पच्चीस हजार बीपी की मैचिंग पर हमें मिलता है। स्टार क्लब पचास हजार बीपी की मैचिंग पर, फॉरेन टूर क्लब एक लाख बीपी की मैचिंग पर, कार क्लब डेढ़ लाख बीपी की मैचिंग पर और हाउस क्लब दो लाख बीपी की मैचिंग पर हमें मिलता है। यहाँ पर दोस्तों अगर आप मान लीजिए हाउस क्लब इनकम करते हैं, यानी कि दो लाख बीपी का मैचिंग करते हैं, तो दोस्तों आपको ऊपर वाली जितनी भी इनकम है वो सभी आपको मिलेगी, सिर्फ रॉयल्टी क्लब को छोड़कर। यानी कि car club, foreign tour, star club, loyalty club, ये सभी इनकम आपको मिलेंगी अगर आप यहाँ पर हाउस क्लब जो है अगर आप उसको अचीव कर लेते हैं। यानी कि जो पिछला ये सारा जो है वो एक्यूमुलेट जो है वो होकर आपको यहाँ पर मिलता है, राइट। और दोस्तों इसके बाद आ जाता है यहाँ पर क्लब इनकम। जब आप डायरेक्टर बन जाते हैं तो डायरेक्टर बनने के बाद ये जो इनकम है ये आपको मिलनी शुरू हो जाती है, राइट। जैसे कि ओपाल डायरेक्टर, डायरेक्टर बन जाने के बाद अगर आप एक लाख बीपी का मैचिंग करते हैं हर महीने तो आपको दस परसेंट का इनकम जो है वो आपको यहाँ पर मिलना शुरू हो जाएगा।
पर्ल प्रेसिडेंट अगर आप बनते हैं तो दो लाख बीपी की मैचिंग करते हैं तो आपको आठ परसेंट मिलेगा। टोपाज डायरेक्टर तीन लाख बीपी की मैचिंग करने पर तीन परसेंट, रूबी डायरेक्टर छह लाख बीपी की मैचिंग करने पर दो परसेंट, एमेरॉल्ड डायरेक्टर बारह लाख बीपी की मैचिंग करने पर एक परसेंट, सफायर डायरेक्टर बीस लाख बीपी की मैचिंग करने पर एक परसेंट और डायमंड क्लब तीस लाख बीपी की मैचिंग करने पर एक परसेंट। यानी कि टोटल छब्बीस परसेंट जो है डायरेक्टर बनने के बाद ये जो इनकम है इसको आप यहाँ पर उठा सकते हैं। अनलिमिटेड डेप्थ तक आप जा सकते हैं, राइट। इसके बाद दोस्तों आता है एनुअल इनकम। एनुअल इनकम जो कि जिसको कि चेयरमैन क्लब बोनस बोला जाता है, राइट। तो दोस्तों ये जो पे आउट है ये आपको एनुअली आता है, हर साल ये जो पे आउट है ये मिलता है, राइट। अब इसके लिए करना क्या है, तो दोस्तों अगर आप डिप्टी चेयरमैन क्लब को अचीव करना चाहते हैं तो आपको 30 लाख बीपी की मैचिंग करनी पड़ेगी पूरे एक साल में। एक साल में आपको 30 लाख बीपी की जो मैचिंग है वो आपको करनी पड़ेगी, यानी कि दो परसेंट जो है वो आपको यहाँ पर इनकम जो है वो मिलनी शुरू हो जाती है। ब्रॉन्ज चेयरमैन क्लब 60 लाख बीपी की मैचिंग करने पर आपको ब्रॉन्ज चेयरमैन क्लब मिलता है, यानी कि दो percent. Chairman silver club one crore BP की अगर आप मैचिंग करते हैं तो आपको यहाँ पर चेयरमैन सिल्वर क्लब जो इनकम है वो आपको यहाँ पर मिलनी शुरू हो जाएगी, दो परसेंट। चेयरमैन गोल्ड क्लब पांच करोड़ बीपी की मैचिंग पर पॉइंट फाइव परसेंट और चेयरमैन डायमंड क्लब बारह करोड़ बीपी की मैचिंग पर पॉइंट फाइव परसेंट जो इनकम है, यानी कि टोटल में सात परसेंट जो इनकम है वो हमें एनुअल पे आउट के रूप में, यानी कि चेयरमैन क्लब बोनस के रूप में हमें यहाँ पर जो इनकम है वो यहाँ पर मिलनी शुरू हो जाएगी। तो दोस्तों ये सिंपल सा प्लान है जो कि हर कोई इसको बता सकता है, हर कोई किसी को भी ये समझा सकता है। और दोस्तों आज का ये जो सेशन है ये फेसबुक के ऊपर भी लाइव चल रहा है, लिंक आपको कमेंट बॉक्स में मिल रहे हैं। आप इस लिंक को अपनी टीम में ज्यादा से ज्यादा लोगों तक भी शेयर कर सकते हैं ताकि कोई भी इसको एक बार दो बार अगर इसको देखे तो आसानी से वो प्लान के बारे में यहाँ पर समझ जाए, राइट। बाकी की जो चीजें हैं वो आप धीरे धीरे जो है वो सीख जाएंगे। ये तो स्टार्टिंग की आपको कुछ जो टिप्स हैं वो बताए गए हैं, स्टार्टिंग के जो बेसिक प्लान है वो आपको यहाँ पर बताया गया है कि भाई साहब ये प्लान है, इस तरीके से जो इनकम है वो आपको आती है और इस तरीके से जो इनकम है वो आप जनरेट कर सकते हैं, राइट। तो दोस्तों आशा है कि ये जो सेशन है ये आपको इंफॉर्मेटिव लगा होगा, नॉलेजेबल लगा होगा और बहुत कुछ आपको सीखने के लिए भी मिला होगा, राइट। तो आशा है दोस्तों सेशन आपको बहुत पावरफुल लगा होगा और डेफिनेटली आप अपनी टीम को भी इसके बारे में बता सकते हैं, समझा सकते हैं और उनको आगे मोटिवेट भी कर सकते हैं। तो दोस्तों ऐसे और बहुत सारे इंटरेस्टिंग टॉपिक आपके लिए लेकर आते रहेंगे। जल्द ही आपके साथ में फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you, thank you so much.